हेलो है नमस्कार दोश्तों तो BCCI लगातार पुरा जोर लगा रहा है कि कैसे भी करकर IPL 2020 का आयोजन करा जाए और इसी लिए BCCI और UAE बोट के बीच IPL 2020 का आयोजन को लेकर लगातार बात हो रही थी और अब फाइली BCCI ने इस बात पर रिस्पॉंड दिया है और एक बहुत बड़ा स्टेट्मेंट दिया है और BCCI के इस स्टेट्मेंट से एक बात बहुत क्लियर हो जाता है कि IPL 2020 का आयोजन UAE में होगा या नहीं तो आज की इस वीडियो में आपको पूरे डीटेल में बताएंगे कि IPL 2020 का एजन UAE में होगा या नहीं और BCCI ने IPL 2020 के उपर क्या स्टेट्मेंट दिया है तो जोस्तों BCCI पुरा जोर लगा रहा है कि कैसे भी करकर IPL 2020 को इंडिया में कराया जा है लेकिन आई IPL 2020 का आइडियन इंडिया में होपाना लगभगा संभव हो गया है तो ऐसे में इंडिया में IPL 2020 का आयोजन बिल्कुल नमूंकिन सा है तो ऐसे में BCCI अधर बोर्ड से भी बात लगातार कर रहा है IPL 2020 के आईडियन के लिए इसी में यूएई बोर्ड ने BCCI को काल करकर एक प्रस्ताव रखा था जरसल दोस्तों UA बोर्ड ने BCCI को काल करकर उनको आफर दिया था कि अगर आप चाहो तो आप सेप्टेंबर के विंडो में IPL 2020 का आयोजन यूएई में करा सकते हो और गाईज आपको बता दे कि एसी अकप कभी आयोजन यूएई में होने वाला है सेप्टेंबर में गाईज ऐसे में आपर आफर दिया था यूएई बोर्ट ने बिसस याई को कि अगर आप चाहो तो एसी अकप से ठीक पहले आप यूएई में IPL 2020 का आयोजन करा सकते हो और ज्यादा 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 जो accepted date था IPL 2020 के starting date को लेकर वो था एक सेप्टेंबर तो गाईज यहाँ पर mini IPL आपको देखने को मिलने माला था यूएई में यहाँ पर ऐसा कुछ है आपर प्रस्ताव रखा था यूएई बोर्ड ने PCI के सामने तो उसका फाइनली PCI ने से रिस्पॉंड दे दिया है दरसल दूस्तों पांच मैं के आसपास PCI के एक छोटी सी मीटिंग रखी गएगी और उस मीटिंग में IPL 2020 पर बहुत सारी चर्चाय हुई थी और उसी मीटिंग में इस बात को फ्लियर कर दिया गया कि IPL 2020 UA में होगा या नहीं दरसल गये इस मीटिंग में PCI ने एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट दिया और PCI ने कहा है इस बात को बिल्कुल कंफर्म वेरिफाई किया है कि UA बोन ने उनको कॉल करकर इस बात का अफ़र दिया था कि आप IPL 2020 का आयोजन हमारे कंट्री में करा सकते हो और उसका जवाब देते हुए PCI ने कहा है कि अभी फ्लाइट्स बंद है ट्रेवल प्रतिबंद लगा हुआ है तो अभी हम IPL 2020 के आयोजन के बारे में नहीं सोच सकते अलाकि हम इसके बारे में भी आगे आने वाले समय में सोचेंगे तो गाइस मतलब PCI ने स्वाब क्लियर कर दिया है कि अभी जरूरो इस बात पर नहीं सोच रहे है लेकिन आगी आने वाले समय में वो इस बात पर सोचेंगे मतलब अगले महिने तक यानी आपको जून तक एक बात क्लियर को जाएगा कि आई पेल दोजाविस इंडिया में होगा या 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 यूई में होगा लेकिन गाइज कूल मिलाकर ये बिससी आई के लिए एक बहुत ही अच्छी गूट नीज है क्योंकि गाइज बिससी आई के पास आई पेल दोजाविस को कराने का बहुत से बीकल्प अवेलबल हो चुका है उनके पास स्रिलंका बीक का भी एक अच्छा ओफ्सान मौजूद है साथ साथ अब यूई ने भी सामने से ओफर कर दिया है तो अब बिससी आई को सिर्फ सोचना है कि आई पेल दोजाविस का आयोजन कहां करवाएंगे तो यूदि इंडिया में तो आई पेल दोजाविस का आयोजन होना नगभाग मुस्किल तो है तो ऐसे में 17 मही को इंडिया से लॉकडाउन हाटने वाला है और उसके बाद ही 17 मही के आसपास आपको आई पेल दोजाविस की गुवर्निंग काउसिली रिखने को मिलने माली ह और उस मिटिंग में इस बात पर decision लिया जाएगा तो गाई यही थी एक छोटी सी अपडेट जो कि आई पैल दूजा इस पर निकल कर आ रही थी मैं वोप करता हूँ वीडियो आपको पसंद आओगा अगर वीडियो पसंद आओगा तो इसे लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले तो मिलते हैं यह वीडियो में तब तक के लिए भागा